जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मित्रों, बालाजी महाराज की कृपा सदा आप पर आपके परिवार पर बनी रहे, ऐसी हम बालाजी महाराज के श्री चरणों मंगल कामना करते हैं। मित्रों, पिछले वीडियो हमने आपको बताया था हनुमान जी की akhand Jyoti kaise jalaye. इस वीडियो हम बात करने वाले हैं हनुमान जी की akhand Jyoti samapan kaise करें। यदि मित्रों आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा है हमारा हनुमान जी की akhand Jyoti kaise jalaye, तो ये वाला वीडियो आपको इस वीडियो के लास्ट में दिखाई दे जाएगा, आप वहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट अवश्य कर लीजिएगा। और यदि वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दीजिएगा। और यदि आप हमारे WhatsApp channel से नहीं जुड़े हैं तो WhatsApp channel का लिंक आपको Discription बॉक्स में मिल जाएगा और Telegram channel का भी आपको Discription बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और यदि आप हमसे किसी प्रकार का कोई संपर्क करना चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम पर संपर्क कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम हैंडल नेम है at the rate dev verma zero zero seven. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो akhand Jyoti samapan के साथ। अब देखिए, यदि आप जो है कुछ ज़्यादा ही बड़ा हवन या यज्ञ करवाना चाहते हैं तो आप किसी ना किसी गुरु की जो सहायता ले सकते हैं। यदि आप ज़्यादा बड़ा यज्ञ हवन करवाते हैं तो उसमें कुछ ज़्यादा ही सामग्रियों की आवश्यकता होती है, तो वो आपको आपके गुरु ही बता देंगे जिनसे आप हवन करवाएंगे। और ये तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप एक छोटा सा अपने बजट के हिसाब से कम बजट में अपना एक छोटा सा हवन करके बाबा को आसानी से प्रसन्न कर सकते हैं और अपनी akhand Jyoti samapan कर सकते हैं। तो akhand Jyoti samapan करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके जितने भी करीबी लोग हैं, जितने भी परिजन हैं और जितने आपके अड़ोसी पड़ोसी भक्त हैं, जितने भी बाबा के, उन सभी को आप आमंत्रित कर लीजिएगा। आमंत्रित करने के बाद में आपको जो है एक छोटा सा सत्संग करना है बाबा का। छोटा सा सत्संग कीजिएगा, बालाजी महाराज का सत्संग करेंगे। और उस सत्संग में जो है आपको लास्ट में क्या करना है कि एक जो है bajrang baan का पाठ करना है, एक hanuman chalisa का पाठ करना है और एक hanuman ashtak का पाठ करना है। ये तीनों आपको करने ही करने हैं बाबा के भजन कीर्तन करने के बाद में। बालाजी महाराज के भजन गाइएगा, हनुमान जी महाराज के भजन गाइएगा और प्रभु श्री राम जी के भजन गाइएगा। इसके बाद में आपको hanuman ashtak, bajrang baan और hanuman chalisa के आपको पाठ करने हैं उसी भजन के साथ में। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको हवन की तैयारी कर लेनी है। हवन की तैयारी करेंगे, हवन सामग्री जो है उसके अंदर आपको पंचमेवा अवश्य मिलानी है। पंचमेवा मिला लीजिएगा, कोई से भी मेवा हो पांच प्रकार की आप जो है उसमें मिला लीजिएगा हवन सामग्री के अंदर, ठीक है। और हवन के अंदर आपको लकड़ी का प्रयोग नहीं करना है, लकड़ी का प्रयोग नहीं कर सकते हैं आप। आप हवन कुंड लेंगे, उसमें कपूर का प्रयोग करें। यदि आपको लगता है, यदि आपको लगता है कि हमें जो है अग्नि ज़्यादा देर तक चलानी है, हमारा जो हवन है वो पूरा नहीं हो पाएगा, तब आप जो है आम की लकड़ियों का प्रयोग कर सकते हैं। आम की आप ग्यारह लकड़ियाँ ले सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ज़्यादा लकड़ियाँ ना लें।
ठीक है, आम की आप ग्यारह लकड़ियाँ ले लीजिएगा और हवन आप जो है इस प्रकार से तैयार कर लीजिएगा। और हवन के अंदर कपूर रख लें, कपूर रखकर सात लौंग रख लें हवन के अंदर ही। ठीक है, ये आपका हवन तैयार हो जाएगा। अब आपको सर्वप्रथम क्या करना है, अपने गुरुजी का ध्यान करना है। मानसिक ध्यान करेंगे आंखें बंद करके और हाथ जोड़कर गुरुजी को ध्यान करेंगे और उनसे बोलेंगे, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वराय गुरु साक्षात परम ब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः, तस्मै श्री गुरुवे नमः, तस्मै श्री गुरुवे नमः। इस प्रकार से जो है आप अपने गुरु का ध्यान करके उनसे आज्ञा लेंगे। उनसे आज्ञा लेने के बाद फिर आपको जो है अपनी हवन ज्योति प्रज्वलित कर देनी है। हवन ज्योति प्रज्वलित करने के बाद में आपको सर्वप्रथम श्री गणेश भगवान जी की आहुति देनी है। उसके बाद आपको अपने इष्ट देवों की आहुति देनी है। उसके बाद कुल देवी देवताओं की आहुति देनी है। फिर आपको अपने पितृ देवों की आहुति देनी होगी। पितृदेवों की आहुति देने के बाद आपको पंच तत्वों की आहुति देनी होगी। पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश, इनकी आपको आहुति देनी होगी। फिर उसके बाद में आपको जो है श्री hanuman Gayatri Mantra के जो है आहुतियाँ देनी हैं। आपको 108 आहुति देनी है। यदि आपको लगता है कि अग्नि 108 आहुति तक नहीं चल पाएगी तब आप जो है 41 आहुति दे सकते हैं। आपको फिर भी लगता है 41 आहुति तक नहीं चल पाएगी और कम है अग्नि, तो जो है आप 21 आहुति दे सकते हैं। 21 आपको लगता है कि बिल्कुल ही अब बुझने वाली है अग्नि, तो आप ग्यारह आहुति दे सकते हैं। ठीक है, आप लिख लीजिएगा, मैं स्क्रीन पर जो है बता देता हूँ आपको श्री hanuman Gayatri Mantra, आप नोट कर लीजिएगा या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ओम अंजनेयाय विद्महे महाबलाय धीमहि तन्नो हनुमत प्रचोदयात्। ये श्री हनुमान जी का गायत्री मंत्र है। इस मंत्र का जो है आपको उच्चारण करते हुए आहुतियाँ देनी है। आप जितनी दे सकते हैं अग्नि के हिसाब से, आप पहले अग्नि देख लीजिएगा कितनी देर तक चल सकती है, उसी प्रकार से आप जो है आहुति दे सकते हैं। इसके बाद आपको जो है एक थाली में कपूर रखकर कपूर से हनुमान जी की आरती करें। हनुमान जी की आरती करके बाबा को आप जो है विदाई देंगे। और फिर आपको जो है सभी भक्तों को आरती देनी है। सभी भक्तों को आरती देने के बाद आप जो है सभी भक्तों को प्रसाद वितरण करके जो है प्रसाद वितरण करें और फिर उसके बाद में सभी को विदा कर सकते हैं। इस प्रकार से akhand Jyoti समापन का कार्यक्रम किया जाता है। एक छोटा सा आपको मैंने बता दिया है, ये सबसे छोटा जो कि और बहुत ही सरल और आसान है। इससे ज़्यादा सरल और आसान कोई उपाय नहीं हो सकता akhand Jyoti समापन करने का।
और यदि आपको कुछ ज़्यादा ही बड़ा यज्ञ हवन करवाना है तो आप जो किसी न किसी गुरु की जो है सहायता ले सकते हैं, वह उसमें कुछ ज़्यादा ही बड़े मंत्रों का प्रयोग करते हैं। लेकिन ये मैंने आपको hanuman Gayatri Mantra बता दिया, इससे कि सभी रोग दोष सभी जो है नष्ट हो जाएंगे आपके घर के। जितने भी आपके घर में नकारात्मक शक्तियाँ होंगी वो सभी भाग जाएंगी इस मंत्र को सुन करके, क्योंकि ये गा-, गायत्री माता का जो है दिया हुआ मंत्र होता है। हनुमान जी को जो दिया हुआ मंत्र है गायत्री माता का, यह वही मंत्र है। जिस प्रकार से आपने गायत्री मंत्र सुना होगा, गायत्री माता का स्वयं उनका वो मंत्र होता है, ओम भूर्भुवः स्वः तस्य पितरं वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ये माता गायत्री का मंत्र है। इसी प्रकार से हनुमान जी का मंत्र है और बहुत ही सिद्ध मंत्र है, इसका प्रयोग अवश्य कर सकते हैं आप। तो मित्रों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय श्री राम।